तो सबसे पहले plant capacity factor अगर डेफिनेशन आ जाए तो क्या लिखोगे, तो बेसिकली ये रेशियो होता है actual energy produce divide by maximum energy that a plant can be produce. यानी कि एक कोई प्लांट है, ठीक है, वो कितनी एनर्जी बना रहा है, एक्चुअली कितनी प्रोड्यूस कर रहा है और कितनी प्रोड्यूस कर सकता है, यानी कि उसकी मैक्सिमम कैपेबिलिटी कितनी है। समझ में आ रही बात है? यानी कि एक कोई बंदा है, अगर वो दस किलो उठा रहा है और मैक्सिमम वो बारह किलो तक उठा सकता है, तो उसका capacity factor अगर निकालोगी तो दस डिवाइड बाई बारह, बस इतना ही सिंपल होता है plant capacity factor. यानी कि एक्चुअली कितनी चल रही है एनर्जी, कितनी बना रहा है और कितनी ज़्यादा, यानी कि मैक्सिमम लिमिट क्या है जहाँ तक वो बना सकता है। सो, ये हमेशा वन से कम होगा क्योंकि ऑब्वियसली चीज़ है, एक्चुअल हमेशा हम लोग कम कर रहे होंगे compare to the maximum value. यानी कि प्लांट जो भी तुम प्लांट यूज़ कर रहे हो उसका capacity factor हमेशा वन से कम निकल के आएगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर तुम पीसीएफ चेक करने जाओगे तो न्यूक्लियर पावर प्लांट का पॉइंट नाइन फोर के आप अप्रॉक्स होता है plant capacity factor. न्यूक्लियर जो न्यूक्लियर पावर स्टेशन होते हैं उनका जो न्यूक्लियर वाले जो स्टेशन होते हैं ना, इनका जो होता है वो लगभग लगभग जीरो पॉइंट नाइन फोर के अप्रॉक्स होता है। यानी कि वो एक्चुअल जो एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं और डिवाइड बाई मैक्सिमम एनर्जी जो प्रोड्यूस कर सकते हैं, इनका बीच का जो डिफरेंस है वो पॉइंट नाइन फोर का रेशियो निकल के आता है, जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होता है। ओके, नाउ इस फॉर्मूले को अगर मैं थोड़ा सा और तोड़ दूं, यानी कि अगर इसके न्यूमेरिकल के ऊपर ले जाऊं थोड़ा सा, तो न्यूमेरिकल बेसिस पे जाके देखोगे तो ये फॉर्मूला थोड़ा सा टूट के बनता है, average demand into time period divide by plant capacity into time period, ठीक है। नाउ यहाँ पे ऊपर नीचे टाइम पीरियड दिख रहा है यहाँ पे जो ऑरेंज कलर का, तो इसको कैंसिल आउट कर देते हैं। अगर इसे कैंसिल कर दोगे तो हमारे जो नया फॉर्मूला निकल के आएगा वो कितना निकल के आ गया, average demand divide by plant capacity. This is one of the most important formula. यानी कि अगर plant capacity आएगा भाई, अगर तुमसे पीसीएफ पूछा जाएगा, पीसीएफ, तो ये वाला फॉर्मूला पे न्यूमेरिकल तुम्हें आराम से मिल जाएगा, ठीक है। समझ में आ रही बात है। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ से, यानी कि जो जो हम तोड़ के लाए हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी तुम्हारा प्लांट है वो कितनी एवरेज डिमांड है, यानी कितना एवरेज पावर बना रहा है, डिवाइड बाई प्लांट की कैपेसिटी कितनी, यानी कि मैक्सिमम कितनी पावर वो बना सकता है। समझ में आ गई बात ये। जनरली जब भी हम plant capacity factor निकालते हैं, अच्छा एक चीज़ और याद रखना, कभी कभी plant capacity factor को ना capacity factor से भी पूछा जाता है। capacity factor यानी कि तुम्हारे plant capacity factor की जगह capacity factor भी कभी कभी न्यूमेरिकल्स में आ जाता है, तो कंफ्यूज मत होना, capacity factor जो है वो plant capacity factor को ही रिप्रेजेंट करता है। तो जनरली यानी कि जब भी हम पीसीएफ कैलकुलेट करते हैं तो पीसीएफ हमेशा एनुअली कैलकुलेट किया जाता है, एनुअली बहुत इंपॉर्टेंट। यानी कि जनरली अगर पीसीएफ निकालने को आएगा प्लांट के capacity factor तो एनुअल निकालने को आएगा। एनुअल का मतलब अगर हम एनुअल की बात करेंगे तो यूनिट जो हमारा प्लांट जनरेट कर रहा है एक साल के अंदर डिवाइड बाई प्लांट की कैपेसिटी कितनी है into hours in a year, एक साल में कितने घंटे ना। ये तो बहुत ही सिंपल है, एक दिन में चौबीस घंटे, एक साल के अंदर तीन सौ पैंसठ दिन, सिंपल सा है कैलकुलेशन, यहाँ से ये चीज़ निकाल लेंगे। ये तो हो गए आवर्स इन अ ईयर। अब यूनिट कितनी जनरेट हो रहा है, तुम्हारा प्लांट कितनी यूनिट जनरेट कर रहा है एक साल के अंदर, डिवाइड बाई उसकी कैपेसिटी कितनी है। क्लियर हो गया, यहाँ पे बहुत ही सिंपल सी कैलकुलेशन है। तो ये आपको ये सारे फॉर्मूले याद रखने हैं, इसमें से one of the most important formula एक तो ये है और दूसरा ये है, ये दो फॉर्मूले तुम्हें याद रखने हैं, इससे काम हो जाएगा। है कोई प्लांट है जो पूरे साल के अंदर, पूरे साल के अंदर सर्टेन यूनिट जनरेट कर रहा है, ठीक है, जैसे seven thousand seven point five into ten की पावर सिक्स कर लेते हैं, सिक्स यूनिट्स, सिक्स यूनिट जो है हम लोग की, यानी कि किलो वाट आवर यूनिट जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, एक प्लांट प्रोड्यूस कर रहा है, तो उसको डिवाइड कर दोगे प्लांट की कैपेसिटी कितनी है, यानी कितनी बना सकता है, into hours in a year. समझ में आ रही बात है? आवर्स इन अ ईयर अगर कर दोगे तो सिंपल सा हमारा काम हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो this is the simple formula, यानी कि अगर न्यूमेरिकल आएगा तो या तो इस पर इस पर्टिकुलर फॉर्म पे न्यूमेरिकल आएगा फॉर्मूले पे, और या फिर ये वाला फॉर्मूला हमारा न्यूमेरिकल में पूछा जाता है। नाउ आगे चलते हैं। ना आगे एक बड़ा इंटरेस्टिंग सी बात कर लेते हैं। अगर हम लोग plant capacity factor को बिल्कुल खून में जाके उतर के सीखना चाहें कि हम चाहें कि भाई पूरा हमारे दिमाग में बैठ जाए plant capacity factor क्या होता है, तो उसको जरा थोड़ा सा समझ लेते हैं। Plant capacity factor बेसिकली होता है रेशियो एवरेज डिमांड अपॉन में प्लांट की कैपेसिटी, यानी कि अगर हम अपने इस लोड कर्व को देखते हैं, ठीक है, तो लोड कर्व के अंदर एवरेज डिमांड हमारी यहाँ पे मार्क कर रखे हैं हमने, this is your average demand, और प्लांट की कैपेसिटी क्या होता है, certain above the maximum demand होती है, तो ये हो गई प्लांट की कैपेसिटी। क्लियर हो रहा है? तो प्लांट की कैपेसिटी और एवरेज डिमांड, इनके बीच का जो रेशियो होता है वो plant capacity factor होता है। यानी कि अगर मैं अपने प्लांट की एवरेज डिमांड को बढ़ाता जाऊं तो सिंपल सी चीज़ है, प्लांट की कैपेसिटी तो देखो एक फिक्स चीज़ है यार, एक बार तुमने अगर प्लांट की कैपेसिटी मार्क कर दी, एक सर्टेन कैपेसिटी प्लांट लगा दिया, तो उसमें कुछ छुआछेड़ हम लोग नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अगर मैं क्या करूं, उसी प्लांट पे जो लोड अप्लाई है उसकी एवरेज डिमांड को बढ़ाता चला जाऊं, एवरेज लोड को, तो ऐसे केस में पीसीएफ भी बढ़ता चला जाएगा। समझ में आ रही है? यानी कि ये जो तुम पॉइंट देख रहे हो, अगर ये मैं इस लोड कर्व को थोड़ा सा मॉडुलेट करूं और ये जो पॉइंट है एवरेज लोड का, इसको ऊपर की तरफ लेता चला जाऊं, ऊपर की तरफ शिफ्ट कराता जाऊं, तो जितना कम गैप करता चला जाऊंगा, अगर plant capacity, देखो ये तो एक कांस्टेंट चीज़ है, एक बार तुमने प्लांट सेट कर दिया तो this is a constant part, ठीक है, ये तो कांस्टेंट पार्ट हो गया, plant capacity फिक्स हो गई ना। अगर ये फिक्स हो गई तो पीसीएफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा एवरेज डिमांड के, एवरेज डिमांड के। समझ में आ रही बात ये? तो जैसे जैसे एवरेज डिमांड को तुम बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे पीसीएफ plant capacity factor भी बढ़ता चला जाएगा। समझ में आ रही बात ये? क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो plant capacity factor जो होता है वो बेसिकली मेजरली यूज करा जाता है इंडिकेट करने के लिए reserve capacity of the power plant. यानी plant capacity factor की मदद से हम लोग ये भी पता कर सकते हैं कि भाई reserve capacity कितनी है। समझ में आ रही बात है? नाउ इसका क्या मतलब हुआ, जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी पीसीएफ की उतना ज़्यादा एवरेज लोड जो है वो क्लोज है पीक कैपेसिटी के। बात समझ आ रही? बिल्कुल, देखो दोनों चीज़ें लिंक हो रही हैं। यानी कि अगर पीसीएफ ज़्यादा है इसका मतलब एवरेज डिमांड जो है वो plant capacity के बहुत पास है। समझ में आ रही बात है? अब देखो यहाँ पे एवरेज लोड क्या होता है। एवरेज लोड बेसिकली वो लोड होता है जिस पे हम कहते हैं कि प्लांट जनरली चल रहा होता है, ऑन एन एवरेज इतना यूनिट हर समय प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, समझ में आ रहा है। यानी कि अगर मान के चलते हैं प्लांट की कैपेसिटी है फिफ्टी और एवरेज लोड है हमारा ट्वेंटी एट, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ऑन एन एवरेज हमारा जो प्लांट है वो अट्ठाईस यूनिट बना रहा है, ठीक है, क्लियर हो गया। यहाँ पे अट्ठाईस मेगावाट पावर को जनरेट कर रहा है, जनरेट कर सकता है पचास, पर ऑन एन एवरेज यानी कि जनरली वो कितना कर रहा है, अट्ठाईस कर रहा है पर आवर। समझ में आ गई बात है, this is average load. Now अगर हम लोग कह रहे हैं हमारा plant capacity factor अच्छा है, इसका मतलब ये average load close to its fifty, यानी कि मान के चलते हैं फोर्टी फाइव ले लेते हैं, फोर्टी फाइव है, ठीक है। तो 45 अगर एवरेज लोड है, इसका मतलब क्या हुआ कि प्लांट जो है वो जनरली यानी कि ज़्यादातर टाइम 45 मेगावाट पावर को बना रहा है, बना सकता है 50 और 45 बना रहा है। तो देखो ये चीज़ क्या दर्शा रही है, ये चीज़ दर्शा रही है कि प्लांट जो है वो जनरली ऑपरेट कर रहा है नियर इट्स पीक कैपेसिटी। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो ये सब चीज़ें ना बहुत बारीक चीज़ें हैं यार, और इसके लिए अच्छा खासा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा इसको समझने के लिए। रटना बहुत आसान है, मैं तुम्हें जो पहली वाली स्लाइड दी उसको रट जाओ, न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाएंगे, पर सीखा क्या, कुछ नहीं। तो इसीलिए इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान से सीखना जरूरी है। मैं दूसरे तरीके से समझा रहा हूँ, अभी पीछे एक बार समझा दिया, एक बार एक बार और दूसरे तरीके से यहाँ पे समझा रहा हूँ। आई होप समझ में आ रहा होगा, पसंद आ रहा होगा ये चीज़ किस तरीके से काम करता है plant capacity factor. तो अगर plant capacity factor ज़्यादा, इसका सिंपल सा मतलब है कि एवरेज लोड जो है, एवरेज डिमांड, वो close to its plant capacity. अगर वो plant capacity के करीब है तो इसका मतलब प्लांट जनरली अपने पीक कैपेसिटी के पास ऑपरेट कर रहा है, यानी कि 50 मैक्सिमम बना सकता है और 45 बना रहा है, यानी कि very close to it peak capacity. यानी कि दिन भर अगर जो प्लांट चला रहे हो वो अपनी बिल्कुल चरम सीमा के करीब ही काम कर रहा है ना। ऐसे केस में रिजर्व बहुत कम रह गया, क्योंकि ऑब्वियस ही चीज़ है, अगर कोई प्लांट 24 घंटे अपना ऑन एन एवरेज जो चल रहा है 24 घंटे का, वो अपने पीक कैपेसिटी के बहुत पास चल रहा है, तो यानी कि भाई अगर कोई ज़रा सा भी फ्लक्चुएशन आया, यानी कि अगर कोई ज़रा सी भी फ्लक्चुएशन आया तो ईजिली ये हमारा जो फ्लक्चुएशन है वो मीट नहीं हो पाएगा और हम कह सकते हैं प्लांट की reserve capacity बहुत कम रह गई। समझ में? This is the reserve capacity लगभग एक अप्रॉक्स, अभी आगे सीखेंगे, परेशान नहीं होना, reserve capacity के बारे में अभी आगे मैं बताऊंगा। तो प्लांट अगर अपने नियर इट्स पीक कैपेसिटी पे काम कर रहा है, 45 पे काम कर रहा है और 50 उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी, तो अगर ज़रा सा भी लोड में फ्लक्चुएशन आया तो ऐसे केस में प्लांट जो है वो बाहर आउट ऑफ कह सकते हो ब्रेक हो सकता है, या कह सकते हो आउट ऑफ सर्विस जा सकता है, या कह सकते हो कोलैप्स हो सकता है। क्यों? क्योंकि हमारी डिमांड जो होगी वो एक्सीड कर जाएगी। तो एक मामले में तो अच्छा है कि plant capacity factor ज़्यादा होना चाहिए, जिससे कि हमारा जो सिस्टम है वो close close to its rated capacity, peak capacity operate करे, close to its plant capacity operate करे। क्योंकि अगर जब भी कोई मशीन अपनी कैपेसिटी के ऑपरेट करती है, अपनी पीक कैपेसिटी के पास चल रही है, तो इसका मतलब वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकल ऑपरेशन हो रहा है, अच्छी बात है। लेकिन साथ ही साथ एक दिक्कत भी है कि वहाँ पे अब रिजर्व जैसा कुछ नहीं बचा है। अगर तुमने ज़रा सा लोड टेढ़ा मेढ़ा डाल दिया तो ऐसे केस में सिस्टम कोलैप्स हो जाएगा। समझ में आ रही? So this is the we can say the advantage and the disadvantage of high PCF. समझ में आ रही बात ये? ओके, नाउ यहाँ पे पीसीएफ मतलब क्या हुआ, एक और चीज़ पीसीएफ ये बताता है, एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन, कि प्लांट तुम्हारा कितने मतलब कितनी फ्रिक्वेंटली अपने पीक कैपेसिटी के आसपास रन करता है। यानी पीसीएफ जो plant capacity factor है वो ये बताता है कि कितना फ्रिक्वेंटली तुम्हारा प्लांट जो है, यानी कि कितनी ज़्यादा देर, कितनी बार तुम्हारा प्लांट अपनी पीक कैपेसिटी के क्लोज काम कर रहा है। समझ में आ रही बात है? तो अगर पीसीएफ वन कर दें, पीसीएफ वन का मतलब क्या हो गया, average demand equal to plant capacity. इसका क्या मतलब हुआ कि प्लांट जो है उसकी कैपेसिटी और एवरेज डिमांड बराबर है, इसका मतलब प्लांट पूरे 24 के 24 घंटे अपने पीक पे ऑपरेट कर रहा है। तो अगर कोई प्लांट 24 घंटे अपने पीक पे ऑपरेट कर रहा है तो समझ रहे हो, यानी कि वहाँ पे फ्लक्चुएशन अगर ज़रा सा भी आया तो वहाँ पे हमारा सिस्टम कोलैप्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। समझ में आ रही बात है? तो इसका मतलब होता है पीसीएफ। तो पीसीएफ अगर वन का मतलब क्या हुआ, average demand equal to plant capacity. तो ये जो है वन, ये अगर हम देखें कि प्लांट की नज़र से देखें तो इकोनॉमिक ऑपरेशन होगा, मशीन अपने रेटेड जो पीक कैपेसिटी है उसके जस्ट पास चल रही, तो हमने मैक्सिमम यूटिलाइजेशन तो बहुत अच्छा कर रहे हैं हम लोग प्लांट का अपने, यानी कि प्लांट का अगर हम यूटिलाइजेशन की बात करें तो बहुत अच्छा है तभी, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं यहाँ पे जो हमारा प्लांट चल रहा है वहाँ पे रिजर्व की बात करें, यानी कि अगर हम देखें कि रिलायबिलिटी की बात करें तो वहाँ पे थोड़ा सा रिस्क है क्योंकि रिजर्व नहीं बचा हमारे पास। समझ में आ रही बात ये, क्लियर हो गया यहाँ पे। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस फॉर्मूले को अगर एक इंटरेस्टिंग फॉर्मूला मैं आपको और देता हूँ, average demand divide by plant capacity थी ना, अगर हम इस फॉर्मूले को थोड़ा सा और मॉडिफाई करें तो हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, average demand equal to load factor into maximum demand. क्यों? क्योंकि भैया load factor याद होगा, अभी पीछे हमने कुछ नाम सुना सुना लग रहा होगा, load factor हमने पढ़ा था, load factor equal to average demand divide by maximum demand, याद आया कुछ कुछ ऐसा कुछ हम लोगों ने सीखा था। तो यहाँ से एवरेज डिमांड को हम क्या कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं by load factor into maximum demand, इसको यहाँ मल्टीप्लाई करके, तो वही करा है load factor into maximum demand. ना ये भी एक one of the most important formula है जिसका इस्तेमाल काफ़ी बार किया जाता है। समझ में आ रही बात है। नाउ अब बात कर लेते हैं reserve capacity की। बहुत देर से मैं नाम ले रहा हूँ reserve capacity, reserve capacity, जरा देख लेते हैं होता क्या है। तो अगर हम कोई भी स्टेशन बनाते हैं तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, ये मेक श्योर किया जाता है कि डिज़ाइन हमारा ऐसा हो कि प्लांट की, प्लांट के पास कुछ रिजर्व बचा रहे, यानी कि कुछ कैपेसिटी का रिजर्व होना चाहिए। समझ में आ रहा है, ताकि हम लोग क्या कर सकें, अनवांटेड फ्लक्चुएशंस के साथ मीट कर सकें। यानी फ्यूचर में अगर लोड डिमांड बढ़ गई, मान के चलते हैं, बिल्कुल ऐसा समझ लो तुम्हारी कॉलोनी बनी और हमने स्टेशन लगाया, तो उस कॉलोनी में शुरुआत में कम लोग रह रहे थे, ठीक है, तो वहाँ पे हम लोगों ने जो स्टेशन बनाया उसकी कैपेसिटी एक सर्टेन रख दी। ना आने वाले समय में यार उसके अंदर जो मिश्रा जी और शर्मा जी थे उन्होंने एसी लगवा लिया, अब उन्होंने एक एसी लगवाया, देन दो एसी लगवाए, तीन एसी लग गए, तो ऐसे करके सब घरों ने एसी लगवा लिया, तो एकदम से डिमांड बढ़ गई। ना ऐसे केस में प्लांट तो हमने पहले ही लगा रखा था, तो अगर प्लांट पहले ही लगा दोगे तो फिर उसकी कैपेसिटी कैसे बढ़ाओगे यार, समझ में आ रही है। तो इसीलिए प्लांट की कैपेसिटी हमेशा ज़्यादा रखी जाती है कंपेयर टू द लोड, ताकि फ्यूचर में अगर लोड इंक्रीज भी हो ना तो हम लोग उसको टैकल कर सकें, हमें प्लांट के अंदर कुछ ज़्यादा छुआ छेड़ या एड ऑन करने की ज़रूरत ना पड़े और हमारा काम चल जाए। समझ में आ रहा है। तो इसीलिए जनरली जो हमारी प्लांट की कैपेसिटी होती है उसको अब मैक्सिमम डिमांड रखा जाता है और ये गैप दिया जाता है। समझ में आ रहा है। तो मैक्सिमम डिमांड, ठीक है, और प्लांट और plant capacity, इनके बीच का जो गैप होता है ना, this is what we called reserve capacity, one of the most important term कि जो plant capacity क्या होता है, सॉरी reserve capacity, तो मैक्सिमम डिमांड यानी कि तुम्हारे स्टेशन के ऊपर करंटली मैक्सिमम डिमांड कितनी है, और plant capacity कितनी है, इनके बीच का जो डिफरेंस होता है, this is what we called reserve capacity. तो देखो reserve capacity equal to plant की कैपेसिटी कितनी है और माइनस मैक्सिमम डिमांड, यानी कि करंटली मैक्सिमम डिमांड कितनी है और plant capacity से अगर हम उसे माइनस कर देंगे plant capacity से, तो वहाँ पे निकल के आ जाए कि इतना हमारे पास रिजर्व है मोटा मोटा। ये जो ब्लू कलर की लाइनें देख रहे हो ना शेडेड वाली, तो ये बता रहा है कि मोटा मोटा हमारे पास इतना एक्स्ट्रा कैपेसिटी है हमारे प्लांट की, जिसको हम और अगर लोड बढ़ जाता है इन फ्यूचर, कोई एसी ऑन दो चार ऑन एसी लगा लेगा या दो तीन घर मिलके अगर काफ़ी ज़्यादा लोड बढ़ा देते हैं तब भी हम उसको टैकल कर लेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं, हम लोग देख लेंगे उसे, ठीक है। तो this is what we called reserve capacity. Now अगर इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे, किसी भी कंडीशन में इंस्टॉल्ड कैपेसिटी ये ध्यान रखा जाता है हमेशा ज़्यादा हो मैक्सिमम डिमांड से, क्योंकि ताकि हम नहीं चाहते कि हमारा सिस्टम जो है वो कोलैप्स कर जाए, यानी कि वो पीक डिमांड को फुलफिल ना कर पाए। तो ये हमेशा ध्यान रखा जाता है इंस्टॉल्ड कैपेसिटी मैक्सिमम डिमांड से ज़्यादा है। अच्छा एक चीज़ बड़ा एक कैच है यहाँ पे, क्या कितना भी बढ़ा सकते हैं हम लोग कैपेसिटी? तो नहीं, जितनी ज़्यादा कैपेसिटी रखोगे, देखो बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, सारी चीज़ें एक दूसरे से इंटरलिंक हैं। देखो हमने देखा अभी कैपेसिटी, reserve capacity, अगर reserve capacity की बात कर लें तो वो डिसाइड होती है कि कितना डिफरेंस है इनके बीच में, plant capacity और मैक्सिमम डिमांड। ना अगर हम क्या करें, अपनी plant capacity को खूब ज़्यादा दूर रख देते हैं, तो अगर खूब ज़्यादा दूर रख दोगे तो देखो इनके बीच में गैप कितना बढ़ गया एवरेज में, और यहाँ पे क्या होगा, अंडर यूटिलाइजेशन होने लग जाएगा। समझ में आ रहा है? तो तुम्हारा जो लोड है वो बिलो 75% रेटेड कैपेसिटी चला जाएगा और अंडर यूटिलाइजेशन बहुत बढ़ जाएगा। समझ में आ रहा है? क्योंकि जब भी आप कोई पावर बनाते हो ना तो रेटेड के 75% प्लस रेटेड कैपेसिटी के अप्रॉक्स अगर रीजन में हो तो वहाँ पे इकोनॉमिक ऑपरेशन होता है, सस्ती बिजली बनेगी ना। अगर तुम उसको काफ़ी ज़्यादा दूर चलाओगे, यानी कि तुम्हारा जनरेटर प्रोड्यूस कर सकता है 50 मेगावाट और तुम उससे चला रहे हो 20 मेगावाट बना रहे हो, तो ऐसे केस में क्या होगा, ये जो तुम्हारा प्लांट है ये क्या है, अंडर यूटिलाइजेशन, अंडर यूटिलाइज हो रहा है, और अंडर यूटिलाइज हो रहा है या कह लो अंडर रेटेड चल रहा है, तो ऐसे केस में क्या होगा, cost of generation, cost per unit generation की जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। So that is the main issue. तो इसीलिए हम लोग क्या कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं लग सकते, यानी कि reserve capacity एक हद से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। तो reserve capacity बेसिकली यूटिलिटी के लिए, अगर यूटिलिटी की नज़र से देखोगे तो it is a waste of money. समझ में आ रहा है? तो ये पैसे की बर्बादी है, क्योंकि वो हम बस इंतज़ार कर रहे हैं कि कंज्यूमर यार कंज्यूमर कभी अपना लोड बढ़ाएगा तो उसके लिए हमने पैसे रख रखे हैं। समझ में आ रहा है? तो ये वेस्ट ऑफ मनी है, कह लो कि इंश्योरेंस टाइप का है कि अगर कभी कोई इमरजेंसी आ गई तो हमारा सिस्टम काम करेगा। तो ये एक तरीके का वेस्टेज है। समझ में आ रही है? आने वाले समय में हम इसको कैसे दूर करेंगे ये भी बताएंगे हम लोग, कैसे ग्रिड का इंटीग्रेशन जब हमने करा तो ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करा, ये सब चीज़ें चर्चा करेंगे धीरे धीरे, बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। समझ में आ रही बात है? तो reserve capacity ये प्रॉब्लम है, ठीक है, क्लियर हो रहा है। और यहाँ से भी देख सकते हो प्लांट जो अभी आपने सीखा ना capacity factor पीसीएफ, ये भी रिड्यूस हो जाता है अगर हम लोग reserve capacity को बढ़ाते हैं, क्योंकि रिजर्व बढ़ाने का मतलब क्या हुआ, एवरेज और पीक कैपेसिटी, कैपेसिटी के बीच में गैप बढ़ रहा है, और अगर एवरेज और पीक कैपेसिटी में गैप बढ़ेगा तो ऑब्वियस सी चीज़ है पीसीएफ डाउन हो जाएगा। समझ में आ रही, क्लियर हो रहा है यहाँ पे, बढ़िया से समझ में आ रहा होगा। तो हम क्या चाहते हैं कि भाई reserve capacity हो लेकिन थोड़ी सी हो, बहुत ज़्यादा reserve capacity के ऊपर हम लोग फोकस नहीं करते हैं।
ओके, नाउ यहाँ पे अगर अब ले आते हैं वापस से plant capacity factor को, तो हमने अभी पुराना ही फॉर्मूला निकाला था, PCF equal to load factor into maximum demand divide by plant capacity. Now यहाँ पे अगर हम लोग रिजर्व को जीरो कर देते हैं, यानी कि plant capacity equal to maximum demand, अगर हम ऐसा कर देते हैं कि बिल्कुल maximum demand cut to cut कर देते हैं, जितनी मैक्सिमम डिमांड है उतनी plant capacity, यानी कि रिजर्व जो कैपेसिटी है उसको क्या कर देते हैं, जीरो कर देते हैं। अगर हम लोग reserve capacity को जीरो कर दें तो ये ऊपर नीचे कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। reserve capacity जीरो कर दी और plant capacity maximum demand दोनों कैंसिल आउट हो गए। तो ऐसे केस में PCF equal to load factor, ये one of the most important equation आ जाती है। ये इसके ऊपर काफ़ी MCQs आए हुए हैं, आपसे पूछा जाएगा कि अगर कोई ऐसा प्लांट है जिसके अंदर reserve capacity जीरो है, reserve capacity जीरो है, या फिर कह देगा जिसके अंदर प्लांट की जो कैपेसिटी है, plant capacity वो इक्वल है मैक्सिमम डिमांड के, मैक्सिमम डिमांड के, अगर प्लांट की कैपेसिटी भी मैक्सिमम डिमांड के बराबर है तो ऐसे केस में ये दोनों एक ही बातें हैं, ठीक है। तो ऐसे केस में पीसीएफ क्या होगा, plant capacity factor वो इक्वल टू load factor के बराबर हो जाता है। समझ में आ रहा है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार आया हुआ है। समझ में आ गई बात ही, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो एक तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो यहाँ पे reserve capacity जीरो की मैंने बताई दिया आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना होगा, ये आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर plant capacity factor equal to load factor के बराबर हो गया, यानी कि अगर हम लोग जो हमारा प्लांट चल रहा है, plant capacity यानी कि वो इक्वल हो गई मैक्सिमम डिमांड के, बिल्कुल भी रिजर्व नहीं बचा, तो ऐसे केस में दोनों load factor और पीसीएफ बराबर हो जाएंगे और हमारा प्लांट जो होगा वो बिल्कुल भी जीरो टॉलरेंस, यानी कि उसके अंदर बिल्कुल भी क्षमता नहीं होगी लोड के फ्लक्चुएशंस को बर्दाश्त करने की। अगर थोड़ा भी देख रहे हो यहाँ पे बिल्कुल जगह नहीं बची है। अब अगर मान लेते हैं इस पॉइंट के ऊपर यहाँ पे मिश्रा जी और शर्मा जी ने अपने घर की मोटर, एसी और माइक्रोवेव सब ऑन कर दिए या नया एसी लगा दिए जिसकी जानकारी नहीं दी है स्टेशन को, नए चार एसी लगवाए इन लोगों ने और जानकारी नहीं दी है, तो ऐसे केस में क्या होगा, एकदम से यहाँ पे अगर जरा सा ही पीक आया तो हमारा प्लांट जो होगा वो फेल हो जाएगा। समझ में आ रही? So that is the main problem. Clear हो गया यहाँ पे। नाउ अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं plant use factor. This is the last factor जिसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे कि प्लांट का यूज फैक्टर क्या होता है। अभी तक हमने देख लिया, capacity factor देखा था, अब यूज फैक्टर देख लेते हैं। तो plant use factor स्टेशन का आउटपुट कितना है भैया किलोवाट आवर में, यानी कि कितना output units, output kilowatt hour का मतलब ये क्या होता है, ये unit of energy, electrical energy होती है। तो हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी आउटपुट, इसको ऐसे लिख सकते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी आउटपुट कितना दे रहा है तुम्हारा स्टेशन बाहर की, मतलब बना कितनी रहा है, divide by plant capacity into hours. तो plant capacity इंटू आवर्स हो गया। समझ में आ रही बात है। तो ये कुछ कुछ पीसीएफ जैसा ही है, अंतर क्या है, अंतर है यहाँ पे, this is the main difference. यानी कि जो पीसीएफ हमने देखा था अभी पीछे, ये आपका मेन फॉर्मूला निकल के आया, यानी कि maximum demand divide by plant capacity. अभी हमने जो देखा था ना पीछे पीसीएफ, वो याद होगा आपको, average demand divide by plant capacity होता था। लेकिन अगर हम बात करेंगे plant use factor की, तो it is basically maximum demand divide by plant capacity. Clear हो रहा है यहाँ पे। तो ये क्या बताता है, ये भी जैसे पीसीएफ है वही दिखाता है कि उसका पीसीएफ क्या बताता है, पीसीएफ ये बताता है कि प्लांट की जो कैपेसिटी है वो कितना यूटिलाइज हो पा रहा है, हम लोग प्लांट की कैपेसिटी का कितना पोर्शन इस्तेमाल कर पा रहे हैं। समझ में आ रहा है। यूज फैक्टर भी कुछ कुछ ऐसे ही बताता है कि हम प्लांट को कितना यूटिलाइज कर पा रहे हैं। कहीं पे यूज फैक्टर लिखा होता है, कहीं पे यूटिलाइजेशन फैक्टर के नाम से भी जाना जाता है, यूटिलाइजेशन फैक्टर, समझ में आ रहा है, यूटिलाइजेशन फैक्टर के नाम से भी ये इक्वेशन जानी जाती है, ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना। तो प्लांट यूटिलाइजेशन फैक्टर ये बताता है कि हम प्लांट को यूज कितना कर पा रहे हैं, और पीसीएफ ये बताता है कि हम उसकी कैपेसिटी के कितना नियर ऑपरेट कर रहे हैं, समझ में आ रही है। तो पीसीएफ ये बताता है कि प्लांट के कैपेसिटी के कितने क्लोज ऑपरेट कर रहे हो तुम, कैपेसिटी के कितना क्लोजली ऑपरेट कर रहे हो, समझ में आ रहा है। इसीलिए पीसीएफ ये भी बताता है तुम्हारा reserve capacity के बारे में, क्योंकि जितना ज़्यादा प्लांट के कैपेसिटी के क्लोज ऑपरेट करोगे उतनी कम रिजर्व होगी, समझ में आ रही बात ये। इसी ये क्या बताता है plant use factor कि हम प्लांट का इस्तेमाल कितना कर पा रहे हैं, यानी कि उसके मैक्सिमम डिमांड के कितने का, मैक्सिमम डिमांड जो है उसकी वो कितनी करीब है प्लांट के कैपेसिटी की, समझ में आ रही बात ये। उस केस में एवरेज लोड था कि ऑन एन एवरेज जो प्लांट चल रहा है वो कितना क्लोज है अपनी कैपेसिटी के, ठीक है। यहाँ पे plant use factor मतलब मैक्सिमम डिमांड जो है वो कितनी क्लोज है प्लांट के, ये भी एक तरीके का रिजर्व को आइडेंटिफाई करता है, ये भी हमारे प्लांट के रिजर्व को बचाने बताने में हेल्प करता है कि रिजर्व कितना है वो हम निकाल सकते हैं by using plant utilization factor. I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। इस तरीके का अगर आप मेरे जो एफर्ट है इनको अगर आपको पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं सब्सक्राइब करके, लाइक करके, सुपर थैंक्स भेज के और शेयर करके। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अगर कोई मन में डाउट है तो कमेंट सेक्शन जरूर बताएं, मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और इनसे जुड़े हुए जो भी MCQs है, न्यूमेरिकल है, आने वाले समय में धीरे धीरे हम उसके ऊपर लेक्चर सेपरेट बनाएंगे। यहाँ मेरा काम खत्म होता है, यहाँ पे मैंने जितने भी load factor डिस्कस करें इन सब के ऊपर आप अच्छे से काम कर लें और इनको समझ लें। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन बताएं, न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व होते हैं वो हम बात करेंगे आने वाले सीरीज के अंदर। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।